Bigg Boss 17 चल रहा है और weekendkavaar आने को है। ऐसे में हो चुका है एक बहुत बड़ा बवाल, क्योंकि जो एविक्ट हुए हैं कंटेस्टेंट, उन्होंने कर दिया है Bigg Boss का पर्दाफाश। सामने आई एक नई चाल, क्या कुछ है खास, पूरी बात बताएंगे आपको अपनी इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Bigg Boss, Bigg Boss, Bigg Boss, जब भी नया सीजन आता है और अपने आप ही हाइप मिलने लग जाता है सिडनाज को, क्योंकि सभी कंटेस्टेंट को कहीं ना कहीं कंपेयर किया जाता है sidharth shukla से या फिर Shehnaaz Gill से, और, और कंटेस्टेंट भी बनना चाहते हैं सिद्धार्थ जैसे, शहनाज जैसे, यहाँ तक कि सिडनाज के मोमेंट को रिक्रिएट भी किया जाता है। ऐसे में जो एक्स कंटेस्टेंट होते हैं वो भी बहुत सारे ट्वीट्स करते हैं और सिडनाज पर बातें अक्सर ही करते हैं, और जो कंटेस्टेंट एविक्ट होते हैं वो भी अपनी अपनी बातें ज़रूर शेयर करते हैं। उनके भी बहुत सारे चैनल्स पर इंटरव्यू आते हैं और बातों ही बातों में ऐसी बातों से पर्दाफाश हो जाता है जो फैंस तक कभी पहुंच ही नहीं पाती, लेकिन वो धीरे-धीरे सामने आ ही जाती है। अभी Bigg Boss 17 चल रहा है, बहुत सारे लोग फॉलो भी करते हैं। weekendkavaar पर इसे बहुत ज़्यादा हाइप मिलता है क्योंकि salmankhan आते हैं और सबकी बजाते हैं। ऐसे में Bigg Boss 17 के कंटेस्टेंट रहे uko7 जो कि अब एविक्ट हो चुके हैं, वो घर से बाहर आ चुके हैं और अब उनका एक लेटेस्ट इंटरव्यू आया है जिसमें उन्होंने बहुत सारी बातों से पर्दाफाश किया है। जानने के लिए पूरी वीडियो देखिएगा इस, क्योंकि अगर आप आधे में वीडियो छोड़ के जाएंगे तो आप भी कुछ समझ नहीं पाएंगे। यहाँ पर uko7 का कहना है कि Bigg Boss का फॉर्मेट ही चेंज हो चुका है, ये लोग बस फेक रिश्ते दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और उन्हें लगता है कि इसी से इनके शो को हाइप मिलने वाला है। पहले तो ये दो पति पत्नी ले आए, आगे इनका कहना है कि फिर इन्होंने फेक कनेक्शन बनाना स्टार्ट कर दिया। पहले ईशा और अभिषेक का दिखाया, फिर ईशा और समर्थ का एक कनेक्शन दिखाने लगे, मुनव्वर और मनारा का कोई कनेक्शन दिखाया, और मुनव्वर का तो भाई ना जाने किस किस के साथ कनेक्शन दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी कनेक्शन से तो इन्हें हाइप मिले, शो को हाइप दिलाने के लिए फेक कनेक्शन बना रहे हैं। आगे uko7 का कहना है कि फेक कनेक्शन से इनका शो हिट नहीं हो सकता। पहले का Bigg Boss 13 सीजन हिट रहा क्योंकि उसमें रियल कनेक्शन दिखाया गया था। सिद्धार्थ और शहनाज का जो बॉन्ड था वो रियल था, वो सच्चाई उनके रिश्ते में दिखती थी। उस सीजन में दोस्ती भी रियल थी, दुश्मनी भी रियल थी, कुछ भी फेक था ही नहीं। सिद्धार्थ और शहनाज की वजह से सबकी रियल पर्सनालिटीज निकलकर सामने आ रही थी। आगे uko7 का कहना है कि रियलिटी शो में रियलिटी दिखानी चाहिए, ये लोग फेक कनेक्शन दिखा रहे हैं और चाहते हैं कि उसी के दम पर ये शो आगे बढ़े और Bigg Boss 13 जैसा हिट हो जाए, लेकिन ऐसा कभी हो नहीं सकता। भाई रियलिटी शो से जब रियलिटी ही गायब होने लगेगी तो फैंस किस तरह से इनसे जुड़ेंगे, लेकिन ये लोग ये चीज़ें समझ ही नहीं पाते। मेकर्स को थोड़ा समझने की कोशिश करनी चाहिए कि कोई सिद्धार्थ और शहनाज जैसा नहीं हो सकता, चाहे आप फेक बॉन्ड दिखाते रहो, लेकिन जब तक रियलिटी बॉन्ड में नहीं होगी ऑडियंस उनसे कनेक्ट नहीं कर पाएगी। तो weekendkavaar आने से पहले बस इसी तरह का बवाल चल पड़ा है। क्या कहेंगे आप इस पर? कमेंट में आकर हमें जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thanks for watching guys.